हेलो दोस्तों, knowledge hub में आपका स्वागत है और आज का नॉलेज है history. history का जनक हेरोडोटस। history को मैं तीन खंडों में बांटकर अच्छी तरह से बता चुका हूँ और आज की जो वीडियो है वो है मोहनजोदड़ो के बारे में। मोहनजोदड़ो से पहले हड़प्पा के बारे में बता दिया था, सिंधु सभ्यता के बारे में बता दिया था। ये वीडियो देखने से पहले उस वीडियो को अगर देखेंगे तो ये वीडियो अच्छी तरह से समझ में आएगी। आइए हम प्रकाश डालते हैं मोहनजोदड़ो के बारे में। इससे पहले कि सिंधु सभ्यता के बारे में थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं कि सिंधु सभ्यता को किस समय को सिंधु सभ्यता कहा जाता है। तो सिंधु सभ्यता जो है 2500 ईसा पूर्व से लेकर 1750 ईसा पूर्व के समय को सिंधु सभ्यता कहा जाता है। 2500 और 1750 के बीच जो बीच का समय था उस समय को सिंधु सभ्यता कहा जाता है। सिंधु सभ्यता में हड़प्पा के बारे में पढ़ चुके हैं। हड़प्पा जो है 1921 में दयाराम साहनी ने इसकी खुदाई की थी। उस खुदाई में जो साक्ष्य मिला था, कुम्हार का चाक था, अन्ना था, मातृदेवी की मूर्ति, ये सब चीज़ें मिले थे। और आज की जो पढ़ाई होगी वो होगी हमारी मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो के बारे में समझते हैं। मोहनजोदड़ो जैसे ही आपको वर्ड सुनाई दे या दिखाई दे तो आप ये समझ जाए कि मोहनजोदड़ो का ये अर्थ होता है मृतकों का टीला, मृतकों का टीला। मान लिया जाए कि ये एक इंसान दादाजी का दादाजी का दादाजी जानवरों के साथ युद्ध करते हुए शहीद हो गए और ये हो गए इनके दादाजी, ये शेर के साथ लड़ाई कर रहे थे बेचारे, ये भी शहीद हो गए। और इन दोनों को जब इकट्ठा किया जाएगा तो कुछ ऊंचाई बनेगी, जब ऊंचाई बनेगी तो टीला हो जाएगा। अगर देसी भाषा में ये बात समझा जाए कि गेहूं की बोरी जो होती है, अगर 100 बोरी अलग अलग है और 100 बोरी को अगर इकट्ठा कर दी जाए तो एक टीले के रूप धारण कर लेता है। तो वैसे ही मोहनजोदड़ो का मतलब ही हुआ मृतकों का टीला। आइए हम मोहनजोदड़ो के बारे में थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं। आइए मोहनजोदड़ो के बारे में हम पढ़ते हैं। मोहनजोदड़ो जो है इसकी खुदाई 1922 ईस्वी में राखलदास बनर्जी ने किया था। यह सिंधु नदी के तट पर और पाकिस्तान के लरकाना जिले में वर्तमान में स्थित है। यह सिंधु सभ्यता, सिंधु सभ्यता मैं बताया था पच्चीस से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक। तो यह सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा शहर है। यह मृतकों का एक बहुत बड़ा टीला है। अगर क्वेश्चन पूछे कि सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा शहर कौन सा है तो मोहनजोदड़ो। और मोहनजोदड़ो से जो जो भी चीज़ है, जो वस्तु मिली है, उसके बारे में आइए एक एक करके समझते हैं। मिली हुई वस्तुएं, पुरोहित आवास। मनुष्य को, इंसान को सबसे ज़रूरत जो चीज़ होती है वो घर की होती है। तो इससे पुरोहित आवास, पुरोहित आवास का मतलब पूरी तरीक़ा से व्यवस्थित पुरोहित आवास। जब आवास मिल जाएगा तो वहाँ पर लोग जो रहते हैं विशाल स्नानागार, नहाते हैं। नहाएंगे कहाँ पे भाई नहाएंगे? तो पहले के जितने भी घर में पहले घर था वो बीच में कुआं रखते थे। जैसे कि इस तरीके से अगर घर है तो ये बीच में कुआँ रहता था घर के आंगन में, तुलसी का पेड़ भी रहता है और एक बाल्टी कुएं से पानी निकालने के लिए घर में कुआं। फिर जब ना स्नान कर लेते हैं तो शिव जी का पूजा करेंगे। शिव जी का पूजा करने के बाद ठाट बाट से सूती वस्त्र पहनकर चौड़ी सड़क पर सभागार करने जाएंगे। कांसे की नर्तकी और तांबे की ढेर, तांबा ताम्र पाषाण काल से ये पढ़ चुके हैं आप। तो तांबे की ढेर मतलब मान लिया जाए कि ये तांबा, ये तांबा, ये तांबा, ये तांबा, अब क्या हो गया, तांबा ही तांबा। मतलब कि बहुत ज़्यादा मात्रा में एक जगह तांबा करके झोझ बनाकर कहीं फेंक दिया जाए तो तांबे का ढेर हो जाएगा। ता-, तांबे का ढेर मिल गया था। नोट करके यह लिखा जाए कि मोहनजोदड़ो का अन्नागार जो था सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा इमारत था। मोहनजोदड़ो का अन्नागार सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा इमारत था। इसके बाद हम पढ़ेंगे चन्हुदड़ो के बारे में। आइए चन्हुदड़ो के बारे में हम पढ़ते हैं। चन्हुदड़ो, चन्हुदड़ो जैसे ही देखे और सुने तो ये समझ जाए कि मेहरारू का सामान यहाँ पर मिला होगा, मेहरारू से रिलेटेड। तो औरत को लेडीज़ कॉस्मेटिक सामान, तो लेडीज़ को क्या क्या चीज़ की ज़रूरत होती है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। चन्हुदड़ो, इसकी खुदाई उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में गोपाल मजुमदार ने किया था। यह पाकिस्तान की सिंधु सभ्यता सिंधु नदी के तट पर स्थित है और यह एक औद्योगिक शहर है। औद्योगिक मतलब ये होता है कि चन्हुदड़ो जो स्थान था उस समय बहुत काफ़ी विकसित, विकसित स्थान था। और यहाँ पर जो बताया कि चन्हुदड़ो से काफ़ी औरतों के सामान मिली है, तो उसके बारे में एक एक करके समझते हैं कि कौन कौन सा सामान मिला है। तो यहाँ से मिली हुई वस्तु है, औरत सब कुछ भूल जाए, मेकअप सामान कभी नहीं भूलती है। आप कभी देखे होगे कि हैंड बैग में भी लेकर सामान चलती है। मैं जब लाइब्रेरी में दिल्ली पढ़ता था तो एक लड़की को देखा कि वहीं से बैग निकाली और मेकअप करके फिर निकल ली। तो उसके बाद वो मेकअप करने के बाद किस चीज़ में देखेगी, तो शीशे में देखेगी। क्या चीज़ देखेगी, तो लगाया हुआ लिपस्टिक देखेगी। गुड़िया, लड़कियां जो होती है गुड़िया से खेलती है ज़्यादातर। सुई, मनका, अलंकार, ईंट और बिल्ली का पीछा करता हुआ कुत्ता। बिल्ली हो, कुत्ता हो या कुत्ता हो या बंदर हो, इन तीनों में ससुरा में किसी में नहीं जमता। ये तीनों आपस में मारपीट करते रहते हैं। तो एक बिल्ली है, वो जान बचाकर भाग रही है, उसका पैर के ये साक्ष्य है। एक कुत्ता है, इसका पीछा किया हुआ है। तो ये पी-, बिल्ली का पीछा करता हुआ कुत्ता का साक्ष्य जो मिला है वो मिला है चन्हुदड़ो से। यह क्वेश्चन भी पूछता है। यह वीडियो ज़रूर देखें और देखने के बाद कमेंट करें। इसके लिए धन्यवाद।